So hey guys welcome back to my channel Dore Xtoon. तो यार आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल और इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top five Doraemon best movies. जितना तक अभी हमारे इंडिया में रिलीज़ किया गया है उतना से ही मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो यार वीडियो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड अगर आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप करते हैं तो आपके भेजे में कुछ नहीं घुसेगा। एंड यार सबकी Ranking की नज़रें अलग अलग होती है, जिससे मैं गलत भी हो सकता हूँ। एंड यार मैं बेसिकली Ranking करने वाला हूँ मूवीज़ की पॉपुलैरिटी, बॉक्स ऑफिस और उस मूवी की स्टोरी कैसी थी, ये सब कोई देखकर मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो यार ये जो मैं top 5 best movies बताने वाला हूँ, इन सब मूवीज़ को लोग ज़्यादा क्यों पसंद करते हैं ये भी आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो यार आज के इस वीडियो में बोले तो सब चीज़ फुल डिटेल में जानने को मिल जाएगा। एंड यार चैनल में नहीं हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन के लिए, क्योंकि मैं आप सभी लोगों के लिए ऐसे ही डोरेमोन से रिलेटेड लेटेस्ट कंटेंट लाते रहता हूँ। तो चलिए यार बिना किसी वक्त गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So let's begin.
Come to the dark side. I have you now.
तो यार जो Top 5 नंबर में आता है उस मूवी का नाम है Doraemon the movie Nobita's three little swordman. And यार इस मूवी का ओरिजिनल नाम है Doraemon Nobita's three visionary swordman. तो यार इस मूवी को हमारे इंडिया में रिलीज़ किया गया था 23 मार्च 2013 को। एंड यार इस मूवी की ओरिजिनल रिलीज डेट यानी कि जापान में रिलीज़ की गई थी 12 मार्च 1994 में। एंड यार इस मूवी को सिर्फ दो कंट्रीज़ में ही रिलीज़ किया गया है, वो भी जापान और हमारे इंडिया में ही, और कहीं पर भी इस मूवी को रिलीज़ नहीं किया गया है फिलहाल तो। एंड यार अब बात करते हैं इस मूवी की पॉपुलैरिटी के बारे में। तो यार इस मूवी को I am D B rating में वोट मिला है 7.1 10 में से। एंड यार इस मूवी को गूगल लाइक्स में वोट मिला है 94%, जो कि बहुत ही अच्छी बात है और बहुत ही कम मूवीज़ को 90 से अबव गूगल लाइक्स मिल पाता है। एंड यार मैंने इस मूवी को Top 5 में इसलिए रखा है क्योंकि इस मूवी की जो स्टोरी है वो अच्छी है, पर गाइज इस मूवी की जो एनिमेशन है वो ओल्ड क्वालिटी में है। पर गाइज इस मूवी की जो स्टोरी है वो बहुत ही अच्छी है और सुपर हिट है, इसी वजह से तो इस मूवी को इतना ज़्यादा गूगल लाइक्स और I am D B rating में वोट मिला है। एंड यार इससे भी अच्छी अच्छी मूवीज़ आप लोगों को आगे मिलेंगे जो आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों का फेवरेट होगा। एंड यार इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस में अर्निंग की है 2.3 बिलियन येन। एंड यार अब जो टॉप 4 में आता है उस मूवी का नाम है Doraemon the movie gadget museum का रहस्य। एंड इस मूवी का ओरिजिनल नाम है Doraemon Nobita's secret gadget museum. And यार इस मूवी को 7 कंट्रीज में रिलीज़ किया गया है। तो यार इस मूवी को हमारे इंडिया में रिलीज़ किया गया था 26 मार्च 2016 को। एंड इस मूवी का ओरिजिनल रिलीज डेट यानी कि जापान में रिलीज़ किया गया था 9 मार्च 2013 को।
एंड अब बात करते हैं इस मूवी की पॉपुलैरिटी के बारे में। तो यार इस मूवी को आई रेटिंग में वोट मिला है 6.8 टेन में से। एंड इस मूवी को गूगल लाइक्स में वोट मिला है 93 परसेंट, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एंड इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस में अर्निंग की थी लगभग फाइव करोड़ यूएस डॉलर में। एंड यार अब बात करते हैं इस मूवी को ज़्यादातर लोग क्यों पसंद करते हैं। तो यार इस मूवी को ज़्यादातर लोग इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि इस मूवी की जो स्टोरी है कुछ ऐसे ही है। इस मूवी में हमें नोबिता और डोरेमोन का ट्रू फ्रेंडशिप देखने को मिला था। इस मूवी में नोबिता डोरेमोन का बेल्ट ढूंढने में मदद किया था और इस मूवी में हमें एक चीज़ जानने को मिला है, वो है डोरेमोन का जो बेल्ट है वो डोरेमोन के लिए क्यों खास है। एक बार नोबिता और डोरेमोन पार्क में खेल रहे थे और नोबिता ने गलती से डोरेमोन का बेल्ट ड्रेन में गिरा दिया, जिसके बाद नोबिता उस बेल्ट को ढूंढने लगता है ड्रेन में, पर डोरेमोन ने मना कर दिया था और उस ड्रेन को नोबिता ने पूरा साफ कर दिया, पर उसे कुछ भी नहीं मिला। और आखिर में उसे पता चलता है कि वो जो बेल्ट है वो नोबिता के जूते में ही था, जिसके बाद वे दोनों बहुत हंसे। इसी वजह से डोरेमोन के लिए उसका बेल्ट उसके लिए बहुत ही मायने रखता है। एंड यार इसी वजह से ये मूवी फैन फेवरेट भी है। एंड यार इसी वजह से ये मूवी मैंने टॉप फोर में रखा है। एंड अब जो टॉप थ्री में आता है उस मूवी का नाम है Doraemon the movie Nobita's Dorabian Nights. And इस मूवी का ओरिजिनल नाम है डोरेमोन नोबिता's डोराबियन नाइट। तो यार इस मूवी को चार कंट्रीज में रिलीज किया गया है। एंड इस मूवी को हमारे इंडिया में रिलीज किया गया था वन दिसंबर 2012 को। एंड इस मूवी का ओरिजिनल रिलीज डेट था यानी कि जापान में रिलीज किया गया था नाइन मार्च 1991 में। इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस में लगभग अर्निंग की थी 1.80 बिलियन येन में, यानी कि 306 करोड़ जापानीज येन में। एंड अब बात करते हैं इस मूवी की पॉपुलैरिटी के बारे में। तो यार इस मूवी को आई रेटिंग में वोट मिला है टेन में से सेवन। एंड इस मूवी को गूगल लाइक्स में वोट मिला है 95 परसेंट, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इस मूवी की जो स्टोरी है कुछ अलग ही है, पर एपिसोड से मिलती जुलती है। इस मूवी में नोबिता सुजुका बुक के अंदर घुसे थे डोरेमोन के गैजेट की मदद से, पर नोबिता निकल गया था और उसे नहीं पता था कि सुजुका नहीं निकली है। इसी वजह से सुजुका उस बुक के अंदर ही फंस गई। इस मूवी में हमें एक चीज़ जानने को मिला है, वो है अगर कोई बुक में फंस जाता है तो क्या होता है। एपिसोड में हमें दिखाया जाता है नोबिता बुक के अंदर फंस गया है, पर एपिसोड कॉमेडियन के साथ खत्म हो जाती है, जिससे हमें आगे का एडवेंचर पता नहीं चलता है। सुजुका बुक के अंदर फंस गई थी, पर वो निकल सकती थी नोबिता डोरेमोन मदद करके, पर नोबिता की जो मॉम है वो बुक को जला दी थी, इसी वजह से उन्हें टाइम मशीन से जाना पड़ा। एंड यार इसी वजह से ही इस मूवी को निकाला गया था कि हमें आगे की एडवेंचर जानने को मिले।
एंड यार इस मूवी को एपिसोड के आइडिया को लेकर ही बनाया गया है। एंड अब जो टॉप टू में आता है उस मूवी का नाम है Doraemon in Nobita in the Steel Troops the New Age. And इस मूवी का ओरिजिनल नाम है Doraemon Nobita and the New Steel Troops Wing Angels. And इस मूवी को सेवन कंट्रीज में रिलीज कर दिया गया है। एंड इस मूवी को हमारे इंडिया में रिलीज किया गया था सिक्स अक्टूबर 2011 में। एंड इस मूवी का ओरिजिनल रिलीज डेट यानी कि जापान में रिलीज की गई थी फाइव मार्च 2011 को। तो यार इस मूवी को हमारे इंडिया में आने में सिर्फ सात महीने लगे। एंड यार अब बात करते हैं इस मूवी की पॉपुलैरिटी के बारे में। तो यार इस मूवी को आई रेटिंग में वोट मिला है सेवन पॉइंट फोर टेन में से। एंड इस मूवी को गूगल लाइक्स में वोट मिला ninety six percent. And ninety six percent थोड़ी ना कम है, नाइन्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा मिलना बहुत ही मुश्किल होता है, पर इस मूवी को 96 परसेंट मिल गया है। तो यार इस मूवी की जो बॉक्स ऑफिस है वो कमाल की है। इस मूवी ने लगभग 3.19 करोड़ यूएस डॉलर में अर्निंग की है, यानी कि 2.7 बिलियन येन में। तो यार अब बात करते हैं इस मूवी की जो पॉपुलैरिटी कैसे बढ़ी। तो यार इसका सीधा सीधा जवाब है, इस मूवी की स्टोरी की वजह से ही पॉपुलैरिटी बढ़ी। तो यार इस मूवी की जो स्टोरी है वो कमाल की है। इस मूवी में हमें काफ़ी सारे इमोशन देखने को मिले हैं। एंड अब ज़्यादा बात नहीं करते हैं और बढ़ते हैं टॉप वन की तरफ। एंड देखो यार अब जो टॉप वन नंबर में आता है उस मूवी का नाम है Doraemon the movie stand by me. And इस मूवी का ओरिजिनल नाम है stand by me Doraemon. And इस मूवी को 17 कंट्रीज में रिलीज कर दिया गया है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, 17 कंट्रीज ने इस मूवी को टेलीविजन में दिखाया है। तो यार इस मूवी को हमारे इंडिया में रिलीज़ किया गया था 19 जून 2016 को। एंड इस मूवी को जापान में रिलीज़ किया गया था 8 अगस्त 2014 को। तो यार इस मूवी को हमारे इंडिया में आने में कुछ ही साल लगे। एंड यार अब बात करते हैं इस मूवी की पॉपुलैरिटी के बारे में। तो यार इस मूवी को आई रेटिंग में वोट मिला है 7.4 टेन में से। एंड इस मूवी को गूगल लाइक्स में वोट मिला है 95%। तो यार इस मूवी को वर्ल्ड के माई एनिमे लिस्ट में भी रखा गया है। तो यार उसमें ये Top 10 में से 8 रैंक में आता है। तो यार इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस में 19.44 करोड़ यूएस डॉलर में अर्निंग की है, यानी कि 196.4 बिलियन डॉलर में। एंड यार अब बात करते हैं इस मूवी को ज़्यादातर लोग क्यों पसंद किए। तो यार इस मूवी को ज़्यादातर लोग इसलिए पसंद किए हैं क्योंकि ये डोरेमोन का पहला ऐसा मूवी है जो थ्री डी सी जी में निकला, यानी कि थ्री डी एनिमेशन का मूवी था ये। एंड यार इसी वजह से ही इस मूवी को इतने सारे कंट्रीज में रिलीज़ किया गया है। तो यार इस मूवी की जो स्टोरी है वो कमाल की है। तो यार इस मूवी को बहुत सारे एपिसोड को कंबाइन करके ही बनाया गया है। तो यार यही था top five list. I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना। तो यार अगर मेरे से कुछ भी गलती हुआ है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो यार मैं मिलता हूँ आप लोगों को एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।